हमारे परिवार की हालात बहुत नाजूक है घर खिराय देने वो को नहीं है घर के ऊपर बच्ची का भी बहुत से जगा के पैगाम आए लेकिन पैसा नहीं होने की वज़े से उसका शादी का हम आगे बढ़ाते जा रहा है मदुकर शुगर फैक्टरी के अंदर में 27 साल से 27 है पगार होना पगार जनुवरी 17 पस से अभी तक थकी थे दो साल से फैक्टरी बंद है फिर हमने आत्म दहन का फैसला लिया आज हम बात कर रहे हैं मदुकर साकार कारखाना फैस्टपूर यहां के करमचारी हमिश्या बिस्मिल्ला शाह इनोंने आज पुलिट टेशन जिल्ला अधिकरी मुख्यमंतरी आमदार खासदार ओ कारखाना संचलक मंदर को एक निवेदन पत्र दिया जिसमें इनोंने कहा के मैं 28 जून को वैचपूर शहर के मदुकर साकर कारखाने के मेन गेट पर आत्म दहन आत्म बलिदान भुत कुशी करूंगा पूरे परिवार के साथ 2017 स मुझे पकार नहीं मिला मेरे घर की प्रस्तिती बहुत नाजुग है और मैं किराया भी नहीं भर सकता मेरी लड़की की शादी की उमर हो चुकी है लेकिन मैं उसकी शादी नहीं कर पा रहा हूँ पैसा ना होने की वजह से मैं उसकी शादी नहीं कर पा रहा हूँ आज हम बा लेकिन हम आपको ये बताते चले कि एक और हमारे भारत के मन्य प्रतपदान मंतरी नरेंद्र मोधी जी जो कह रहे है बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ लेकिन यहाँ पर आप इस परिवार की हालत को देखते हैं इनकी कोई मदद करने को तयार नहीं संचलक मंदल इनकी और और बहुत से कामगार रहे जो बहुत परिशान है इन पर संचलक मंदल कोई ध्यान नहीं दे रहा है आज आपको ये हमिश्या खुद इनकी हालत बताने वाले है हमिश्या बिस्मिल्ला शाह मदुकर शुगर फ्यक्टरी के अंदर में 27 साल से सर्विस्कु है उनको बार बार अरजी देते रहे कारखने तरफ बीनियन तरफ संचलक मंदल के तरफ पगार होना पगार जन्वरी 17 पस से अभी तक ठकीत है और दो साल से फ्यक्टरी बंद है प्रादुलबाव होने से हम घर की आहलात नाजुक होने से खेती वगरे नहीं होने से हम नवकरी के उपरे डिपेंड है यह हिसाब से आज हमारे को यह नववत आ गई क्या यह लोगों को बोल बोल के हम बहुत परिशान हो गए आखिर हमने आत्मदहन का फैसला लिया और सा खाज़दार साहब, अमदार साहब, यहावल रावेर तलुका, रावेर रोल स्वा के खाज़दार और उपविभागे अधिकरी, प्रांत फश्पूर, मां आचे सायक, पोलिस निरिख्षक फश्पूर, चेर्मन, मानिय कारखाना चेर्मन और संचलक मंडर, इनके तरब मैं है, क्यों इनको बोलने के बावजित भी कुछ फरक नहीं पड़ा, आज तक इसलिए लेखी जो भी हमने किया है, वो सब जनता के सामने हैं, और हमारा यह पचला अटल है, अभी फिलाल में जो हालत है, तो नोकल के सिवा दूसरा परियाई नहीं है, और मेरे पास खेती वग काम आये, लेकिन पैसा नहीं होने की वज़े से, उसका शादी का हम आगे बढ़ाती जा रहा है, और उसके बाद बच्चा भी बार्वी कर रहा है, उसको भी शिक्षन के लिए पैसे की जरूवत पर रही है, घर के अंदर दवा खाने का जो भी है, वो शुरू रहता है खर् उसका कुछी फैसला किया नहीं, इसलिए हमको ये अत्मधहन का इशारत देना पड़ा है, मैं हमिशा बिसमिल्ला शाह का लड़का, मेरे अबबा मदूकर सा कारकार खाने में काम करते है, दोजास सत्रा जैन्यवारी पासुन उनको पगार नहीं मिली है, जैन्यवारी दोज साथ देंगे, पिछले दो सालों से जिन्दगी जीना मुश्किल हो गई है, हमारी कोई मदद नहीं हो रही है, हमने क्या करना आप बताए, अठावी जुन जो निर्निया है, हम उनके साथ है, उनका साथ देंगे हम, और जो भी अभी परिशानी चालो है, हम चाहते हैं कि हम बही बताना चाहते है,